चलिए तो guys and girls are you ready? बताइए जरा चैट में, क्या आप तैयार हैं आज के इस सुपर एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए? क्या आप लोगों ने घर पे इसको पढ़ा? कोई तरीके की दिक्कत है तो पहले मुझे बताएं, वरना आज हम पहले एमसीक्यू लेंगे फिर केस सिनेरियो लेंगे। आज का हमारा एजेंडा एमसीक्यू और केस सिनेरियो है, और फिर कल हम डिस्क्रिप्टिव लेके इसे खत्म करेंगे। बच्चे कह रहे हैं हमने इसे घर पे पढ़ा है, कोई दिक्कत है तो बताएं, any problem up to this, यहां तक मैं किसी को कोई दिक्कत है तो बता दे मुझे, और दिक्कत नहीं है तो फिर हम शुरू करते हैं आज का हमारा एमसीक्यू वाला पोर्शन। चलिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, बच्चे ऐसा कह रहे हैं। Let us start with the MCQ portion. MCQ super series SM chapter number 1। पहला सवाल ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। Strategy is a game plan used for the following. Strategy एक गेम प्लान है जो यूज किया जाता है to take market position, to attract and satisfy customer, to respond to dynamic and hostile environment या ऑल ऑफ द अबव। बताओ क्या है सही जवाब, चैट में मुझे दीजिए सही जवाब। अंजलि कह रही है बुक में स्ट्रेटजी की 3 डेफिनेशन लिख रखी है, कौन सी याद करनी है? तीनों को मिक्स करके याद कर लेनी है बेटा अपने को। वैसे तो कोई एक भी कर सकते हैं, पर आप तीनों के कीवर्ड उठा के कोई एक याद कर लें। वैसे हमने आपको बता दिया अपने नोट्स में, वो कर लेंगे बेटा अपन, ठीक है। icai के मॉड्यूल को अब रेफर नहीं करना, हमने जो नोट्स दिए उसको रेफर करना है। तो ये नोट्स अब आपको बेटा रवाना कर दिए गए हैं, आपको मिल जाएगा। तो बच्चे कह रहे हैं इसका जवाब है D D D D D D D, all of the above, बिल्कुल सही जवाब। स्ट्रेटजी गेम प्लान है जो कि मार्केट की पोजीशन लेने के लिए, कस्टमर को अट्रैक्ट और सेटिस्फाई करने के लिए और डायनामिक रिस्पॉन्ड करने के लिए जरूरी होता है। बिल्कुल सही जवाब। चलिए अगला सवाल करते हैं अपन। Question number 2, which of the following is correct? इनमें से कौन सा करेक्ट है? Strategy is always pragmatic and not flexible. Strategy is not always perfect, flawless and optimal. Strategy is always perfect, flawless and optimal. Strategy is always flexible but not pragmatic. बताइए व्हाट इज द सही जवाब? इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत जानना चाहता है क्या है इसका सही जवाब। दीजिए इसका सही जवाब, चैट बॉक्स में दीजिए इसका सही जवाब।
पढ़िए, समझिए और जवाब दीजिए। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Strategy is always pragmatic and not flexible, strategy is not always perfect, flawless and optimal, strategy is always perfect, flawless and optical optimal, strategy is always flexible but not pragmatic. दीजिए सही जवाब। तो बच्चा बच्चा कह रहा है it is B, strategy is not always perfect, flawless and optimal. बिल्कुल सही जवाब, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, strategy is proactive in action, reactive in action, a blend of proactive and reactive, none of the above. बताओ स्ट्रेटजी के बारे में कौन सी बात सही है? What is the correct answer? दीजिए सही जवाब। इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत जानना चाहता है। बच्चा बच्चा कह रहा है it is C, it is C, it is a blend of proactive and reactive action. बिल्कुल icai के मॉड्यूल की लाइन है, हमने नोट्स में भी इसको कई बार हाईलाइट किया है और बसा बसा कह रहा है यहाँ पे C, blend of proactive and reactive action. बिल्कुल सही कहा, हमने इसके लिए आपको कई एग्जाम्पल भी दिए थे। रतन टाटा का सिंगूर से साणंद जाना, रिलायंस ज्वेल का आना रिलायंस फ्रेश स्टोर के मुकाबले, ये सब हमने उदाहरण दिए थे आपको। और अभी और भी कई तरीके की चीज़ें हमने बताई आपको। चलिए, है ना, अभी जैसे हम कह रहे हैं, अब तो बेटा वो खबरें आने लग गई जो Batra Sir कह रहे थे, चाइना से निकल के वो पूरी दुनिया भर में वायरस जा चुका है बेटा, और ख़ास तौर से बच्चों के ऊपर काफ़ी इफेक्ट कर रहा है। कोई बड़ी बात नहीं है, इसका कोई ऐसा म्यूटेंट आ जाए जो बड़ों को भी इफेक्ट करने लग जाए, है ना, तो हो सकता है हम इंडिया में फिर से एक लॉकडाउन की स्थिति देखें। और मुझे तो मुझे तो 26 जनवरी से पहले पहले ये सब कुछ आता दिख रहा है। तो हमें नई स्ट्रेटजियाँ बनानी पड़ेंगी जो कि ब्लेंड होंगी प्रोएक्टिव और रिएक्टिव की। चलिए थर्ड, फोर्थ, रिएक्टिव स्ट्रेटजी को और क्या नाम से पुकारा जाता है? रिएक्टिव स्ट्रेटजी का और क्या नाम है? Planned strategy, adaptive strategy, sound strategy, dynamic strategy. Reactive strategy का दूसरा नाम क्या है? रिएक्टिव स्ट्रेटजी का दूसरा नाम क्या है? रिएक्टिव स्ट्रेटजी तेरा नाम क्या है? बसंती तेरा नाम क्या है? तो दीजिए सही जवाब। व्हाट इज द सही जवाब ऑफ क्वेश्चन नंबर फोर?
बच्चा बच्चा कह रहा है इट इज बी, अडॉप्टिव कहा जाता है। प्लान्ड को प्रोएक्टिव कहते हैं, प्लान्ड को प्रोएक्टिव कहते हैं, रिएक्टिव को अडॉप्टिव कहते हैं। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। Question number 5, what is question number 5? देखें जी question number 5, formulation of strategy and their implementation एक स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस होता है जो कि अंडरटेकन किया जाता है बाय फॉर्मुलेशन। स्ट्रेटजी का बनाना और स्ट्रेटजी का लागू करना, ये दोनों चीज़ें स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में होती हैं। और ये कौन करता है? ये टॉप लेवल करता है, मिडिल करता है, लो लेवल करता है, ऑल ऑफ द अबव करता है। दीजिए सही जवाब। इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत जानना चाहता है कौन करता है। फार्मूलेशन ऑफ स्ट्रेटजी और उनका इंप्लीमेंटेशन जो कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस के दो हिस्से हैं, कौन करता है? बोलो बोलो कौन है वो? बोलो बोलो कौन है वो? बताओड़े। टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव करता है, मिडिल लेवल करता है, लोअर करता है, ऑल ऑफ द अबव करता है। फार्मूलेशन और इंप्लीमेंटेशन दोनों की बात हो रही है, कौन करता है? ई कौन करता है? बाचा बाचा बोल रहा है सभी करता है, तो सभी करता है मतलब ऑल ऑफ द लेवल। भाई फॉर्मुलेशन का काम टॉप लेवल करता है, लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन का काम है वो कौन करता है? वो लोअर लेवल करता है। तो फॉर्मल, फॉर्मुलेशन टॉप और मिडिल, इम्प्लीमेंटेशन लोअर, इसलिए सभी लोग शामिल हैं। All of the above, all of the above, all of the above, इसलिए सब लोग इसमें शामिल हैं, ऑल ऑफ द अबव। बिल्कुल सही जवाब। तो हमने अब तक 5 सवाल कर लिए, फिर से देखें। मल्टीपल क्वेश्चन में सबसे पहला क्या था? स्ट्रेटेजिक गेम प्लान है, किसके लिए? To take market position, to attract and satisfy customer, to respond to dynamic and hostile environment. Second कौन सा करेक्ट है? Strategy is always, strategy is always pragmatic and not flexible, strategy is not always perfect, flawless and optimal, ये सही है। स्ट्रेटजी क्या है? It is a blend of proactive and reactive action. इसके ऊपर तो बाकायदा एक पूरा सवाल हमने पढ़ा एग्जाम्पल सहित। रिएक्टिव स्ट्रेटजी को क्या कहा जाता है? अडॉप्टिव कहा जाता है। पांचवा, फॉर्मुलेशन और इंप्लीमेंटेशन जो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस का हिस्सा है, कौन करता है? सभी करते हैं, टॉप, मिडिल और लो। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 6, here is question number 6।
Which of the following are responsible for formulation and developing realistic and attainable strategies? कौन फॉर्मुलेट करने में और रियलिस्टिक स्ट्रेटजी लागू करने में मददगार है? Corporate level and business level, मतलब top and middle, corporate and functional, top and low level, functional and business, middle and low, corporate business and functional, मतलब ऑल द लेवल्स। तो फॉर्मुलेट करना और रियलिस्टिक चीज़ों को बनाना किसका जिम्मा है, बताइए, बताइए किसका जिम्मा है? जिम्मा जिम्मा बताइए किसका जिम्मा है? अरे जिम्मा जिम्मा, अरे जुम्मा नहीं बोल रहे हम, जिम्मा जिम्मा बोल रहे हैं, जिम्मा जिम्मा, नॉट जुम्मा जुम्मा। किसका जिम्मा है ये बताओ? बादशाह बादशाह कह रहा है it is D, corporate level, business level and functional level, इनका जिम्मा है। ओके, तो ये जिम्मा है सभी का, ऑल द लेवल का जिम्मा है, जिम्मा जिम्मा। कारपोरेट लेवल भी ये जिम्मा उठाता है, बिजनेस लेवल, मिडिल लेवल भी ये जिम्मा उठाता है और फंक्शनल लेवल भी ये जिम्मा उठाता है, सभी लोग उठाते हैं ये जिम्मा जिम्मा। चलिए अगला सवाल, question number 7, which of the following manager role is to translate the general statement strategy into the concrete strategy of their individual business? ये तो icai मॉड्यूल की लाइन में लिखा है, हमने पढ़ाया आपको। कौन सा मैनेजर का रोल होता है जनरल स्टेटमेंट स्ट्रेटजी जो कि बिजनेस लेवल के लिए बनी होती है उनको कॉन्क्रीट स्ट्रेटजी में बदलना? सुपरवाइजर का काम है, फंक्शनल मैनेजर का काम है, सीईओ का काम है कि ऑल ऑफ द अबव? किसके लिए कहा है ये बताइए? ये बात हमने किसके लिए कही है? किसके लिए, किसके लिए, किसके लिए बताइए, ये हमने किसके लिए कहा है? तो बासा बासा कह रहा है ये हमने फंक्शनल मैनेजर के लिए कही है। सही answer is B, functional manager. सही answer is B, functional manager. Functional manager का काम होता है कि वो ट्रांसलेट करे जनरल स्टेटमेंट स्ट्रेटजी को concrete strategy for individual business. Next, which statement should be created first and foremost? सबसे पहले क्या बनना चाहिए? स्ट्रेटजी, विजन, ऑब्जेक्टिव, मिशन, कौन सी चीज पहले बननी चाहिए बताओ? कौन सा स्टेटमेंट पहले आना चाहिए? स्ट्रेटजी, विजन, ऑब्जेक्टिव, मिशन। दीजिए सही जवाब। इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत जानना चाहता है व्हाट इज सही जवाब।
अरे देबो ना सही जवाब, देबो देबो। सभी ने कहा इट इज बी। विजन में ऐसा होता है, सबसे पहले विजन बनना चाहिए। बहुत सही जवाब। सबसे पहले विजन स्टेटमेंट बनेगा, फिर मिशन बनेगा, फिर गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव आएंगे। Question number 9, strategic management enable the organisation to dash instead of company just responding to threat in the business environment. ये भी icai की लाइन है, हमने पढ़ाया है आपको। Strategic management enable the organisation to dash instead of companies just responding to threat in the business environment. To be proactive, determine when threats will subside, avoid the threats and defeat their competitor. क्या लिखा जाना चाहिए बताइए, व्हाट इज द सही जवाब? बासा बासा कह रहा है it is a strategic management organisation को प्रोएक्टिव बनाता है। Correct answer is proactive instead of company just responding, मतलब रिएक्टिव कंपनियों को स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोएक्टिव बनाता है ताकि उन्हें रिएक्टिव कम से कम होना पड़े। प्रोएक्टिव बनाता है, प्रोएक्टिव, ताकि रिएक्टिव होना कम से कम पड़े। आइए अगला हवाल, question number 10, read the following 3 statement. तीन स्टेटमेंट पढ़िए। स्टेटमेंट नंबर 1 है strategies have short range implication, strategies are action oriented, strategies are rigidly defined. From the combination given above select the alternative that represent the statement that are true. बताइए इनमें से ट्रू कौन सा है? फर्स्ट सेकंड थर्ड में से ट्रू कौन सा है कॉम्बिनेशन? ए कहता है फर्स्ट एंड सेकंड, बी कहता है फर्स्ट एंड थर्ड, सी कहता है सेकंड एंड थर्ड, डी कहता है सभी। तो पढ़िए स्टेटमेंट को और फिर मुझे बताइए कौन सी चीजें सही है। व्हाट इज द सही जवाब? शोभित मित्तल बेटा गलत हो गए आप, आपने लिखा है सी, गलत हो गए आप। इसमें strategies have short range implication सही है, शॉर्ट भी होता है लॉन्ग भी होता है। एक्शंस आर, स्ट्रेटजी आर एक्शन ओरिएंटेड, ये भी सही लिखा है।
स्ट्रैटेजी आर रिजिडली डिफाइन, ये गलत लिखा है, ये गलत लिखा है। तो केवल पहला और दूसरा ही सही है, तीसरा गलत है। तो सही आंसर है ए, फर्स्ट एंड सेकंड। शोभित मित्तल बेटा आप अपने आप को करेक्ट करें। स्ट्रेटजी आर रिजिडली डिफाइन, ये बात गलत है। स्ट्रेटजी फ्लेक्सिबल होती है, रिजिड कभी नहीं होती है, इसलिए केवल पहला और दूसरा स्टेटमेंट ही करेक्ट है, और वो लिखा है ए में, वो लिखा है ए में। बात आई क्या समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? दीजिए सही जवाब। तो करेक्ट आ गया आंसर, समझ में सबको, कोई डाउट तो नहीं? शोभित आपको समझ में आ गया बेटा? आप गलत आंसर बता रहे थे। थर्ड रिजिडली डिफाइन तो हो नहीं सकता, और आपने बताया combination C second and third, तो ये गलत था। चलिए आगे बढ़े, आगे देखें सवाल नंबर 11। What involve formulating, implementing and evaluating cross-functional decision that enable the organization to achieve its objective? Formulate करना, implement करना, evaluate करना, ये सब किसमें होता है? फॉर्मुलेशन में, इवैल्यूएशन में, इम्प्लीमेंटेशन में, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में। बताइए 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 बताइए, किसमें होता है ये? ई किसमें होता है? ई किसमें होता है? What involve formulating, implementing and evaluating cross-functional decision that enable the organization to achieve its objective? बताइए। बादशाह बादशाह कह रहा है it is D, strategic management में ऐसा होता है। तो बादशाह बादशाह बिल्कुल सही कहता है, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में होता है। तीन काम होते हैं। पहला काम होता है फार्मूलेशन, उसके बाद होता है इम्प्लीमेंटेशन, उसके बाद होता है इवैल्यूएशन, और इन सबसे मिलके बनता है स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट।
तो स्ट्रेटेजिक जो मैनेजमेंट होता है उसमें तीन काम होते हैं। पहला फॉर्मुलेशन होता है, दूसरा इंप्लीमेंटेशन होता है, तीसरा इवैल्यूएशन होता है। चैप्टर पाँच में डिटेल में हम इसके बारे में और बात करेंगे। अगला सवाल, बारहवां सवाल, strategic management allow the organisation to be more. Strategic management क्या करता है, आपको क्या बनाता है? More authoritative, more participative, more commanding, more proactive. What is the सही जवाब? Strategic management allows the organisation to be. पिछले सवालों में इसका हिंट दे रखा था, तो पिछले सवालों के हिंट से इसे समझने की कोशिश करें। बताइए व्हाट इज द सही जवाब? बाचा बाचा बतावे मुझे व्हाट इज द सही जवाब। सभी लोग फटाफट से के दो चैट में, ताकि मुझे पता चले आप क्या होच रहे हैं। तो बच्चा बच्चा कह रहा है इट इज डी। बच्चा बच्चा क्या कह रहा है? इट इज डी। बच्चे बच्चे ने बताया हमें ये प्रोएक्टिव होना चाहिए। बच्चा बच्चा कह रहा है हमें ये क्या होना चाहिए? प्रोएक्टिव होना चाहिए। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? तो देखें, पाँच सवालों को हमने देख लिया था, छः से लेके आगे तक सवालों को हम देख लेते हैं। सिक्स क्वेश्चन है, which of the following are responsible for formulating, developing realistic and attainable strategies. तो सही जवाब है all the levels, corporate level, business level and function level, तीनों लेवल इसके लिए जिम्मेदार हैं। सातवां सवाल था, मैनेजमेंट का रोल, कौन से मैनेजर का रोल होता है जो ट्रांसलेट करता है general statement strategy into concrete? ये फंक्शनल मैनेजर का काम है, सबसे लोएस्ट लेवल मैनेजर का काम है। आठवां, कौन सा स्टेटमेंट सबसे पहले बनता है? स्ट्रेटेजिक इंटेंट के तहत सबसे पहले बनता है विजन, फिर बनता है मिशन, फिर बिजनेस डेफिनेशन, फिर बिजनेस मॉडल, फिर गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव। आपने डायग्राम भी देखा था, आपको ध्यान हो तो हमने ऐसा एक डायग्राम बनाया था जिसमें यहाँ था स्ट्रेटेजिक इंटेंट और इंटेंट में सबसे पहला था विजन। बात आ रही समझ में? हाँ, इस तरीके से। उसके बाद नाइन था strategic management enable the organisation to be more proactive, proactive बनाने में मदद करता है आपको। टेंथ था, कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं, जैसे स्ट्रेटेजी के शॉर्ट रेंज इंप्लीकेशन है, स्ट्रेटेजी एक्शन ओरिएंटेड है, स्ट्रेटेजी रिजिडली डिफाइंड है। तो इसके आधार पर बेस्ट ऑल्टरनेटिव क्या है? फर्स्ट एंड सेकंड, कि स्ट्रेटेजी शॉर्ट रेंज भी होती है, लॉन्ग रेंज भी हो सकती है, और ये एक्शन ओरिएंटेड है, ये सही है। रिजिडली डिफाइंड गलत है क्योंकि स्ट्रेटेजी रिजिडली नहीं होती, फ्लेक्सिबल होती है। अगला सवाल, question number eleven, what involves formulating, implementing and evaluating the cross functional decision. तीनों चीजें किस में मिलती है हमारे को? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में मिलती है। किस में मिलती है हमारे को? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में मिलती है। बारहवां सवाल, strategic management allows the organisation to be more. क्या बनाता है स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट आपको? प्रोएक्टिव बनाता है। क्या बनाता है आपको? प्रोएक्टिव बनाता है। तो this completes the MCQ portion. ठीक है, प्रैक्टिस के लिए मैं कुछ और एमसीक्यू कराऊंगा आपको, लेकिन फिलहाल इतना ही। इसके अलावा की प्रैक्टिस के लिए आप तैयार रहें, कुछ और आपके पास में आ जाएंगे ड्यू कोर्स ऑफ टाइम में। तो बताओ, पढ़कर समझकर मजा आया कि नहीं आया? जरा चैट में मुझे बताएं, पढ़कर समझकर इन एमसीक्यू को मजा आया कि नहीं आया? अब इसके बाद हम शुरू करने जा रहे हैं केस सिनारियो। क्या शुरू करेंगे हम? केस सिनारियो बेस्ड एमसीक्यू। तो बताओ, इतना पढ़ के मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अरे मजा आ रहा है कसम से, बताओ रे। चलिए आइए शुरू करते हैं एसएम चैप्टर 2 के एमसीक्यू। पहला सवाल ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। KSF stands for, KSF का पूरा नाम क्या है? बसंती तेरा नाम क्या है बताइए। क्या इसका नाम की स्ट्रेटेजिक फैक्टर है? क्या इसका नाम की सुपरवाइजरी फैक्टर है? क्या इसका नाम की सक्सेस फैक्टर है? क्या इसका नाम की सफिशिएंट फैक्टर है? बताइए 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 बताइए, लेट मी नो क्या है इसका नाम। तो केएसएफ का पूरा नाम क्या है बताइए। अंजलि पूछ रही आज शाम को भी लोगे क्या? हाँ बेटा, आज शाम को हम लोग लाइव क्लास शुरू कर रहे हैं और आज शाम को एक नए समय पर ट्राई करते हैं इस क्लास को, फिर ये लाइव के बाद आपको रिकॉर्डेड भी उपलब्ध हो जाएगी। तो आज चैप्टर 3 की शुरुआत कर देंगे बेटा शाम से। तो आज दिन में 2 क्लासें हो रही है आपकी, आपको मिल जाएगा तीसरे चैप्टर की शुरुआत का पहला लेक्चर। तो बताइए केएसएफ का पूरा नाम क्या है? What is the full form of KSF? Key strategic factor, key supervisory factor, key success factor, key sufficient factor. तो the correct answer is C, it is key success factor. बिल्कुल सही जवाब। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Competitive landscape require the application of, competitive landscape किस बात का एप्लीकेशन करता है? कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का, कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटजी का, कॉम्पिटिटिव एक्यूमेन का, कॉम्पिटिटिव इंटेलिजेंस का। Competitive landscape require the application of what? Competitive advantage, competitive strategy, competitive acumen, competitive intelligence. बताइए क्या चीज का एप्लीकेशन हमें करना पड़ता है कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप में? मैंने पढ़ाते हुए भी इस पे कुछ गोला बनाया था और कहा था ये कीवर्ड है, कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप पर सवाल आने पर हमें ये जरूर लिखना पड़ेगा। और देख लो आपसे सवाल भी पूछ लिया गया एमसीक्यू पे। तो बताइए कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप किस बात की एप्लीकेशन करता है? Tell me, tell me, tell me.
बताइए। इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत जानना चाहता है। So the correct answer is D, competitive intelligence, है ना। मैंने आपको पढ़ाते हुए इसके ऊपर गोला लगा के बताया था, ये कीवर्ड है इसका, कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप आने पर एप्लीकेशन होता है कॉम्पिटिटिव इंटेलिजेंस की। अगला सवाल, the term PESTEL analysis is used to describe the framework for analysing. तो पेस्टल एनालिसिस कौन से फ्रेमवर्क को करता है? मैक्रो को, माइक्रो को, बोथ मैक्रो माइक्रो या नन ऑफ द अबव? दीजिए सही जवाब। इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत आपसे जानना चाहता है क्या है इसका सही जवाब। दीजिए सही जवाब। द पेस्टल एनालिसिस नेटवर्क किस बात का फ्रेमवर्क एनालाइज करता है? दीजिए सही जवाब। And the correct answer is it is macro environment. बिल्कुल पढ़ते हुए हमने इसके ऊपर भी अंडरलाइन करके गोला बनाया था कि इसका सही जवाब है मैक्रो एनवायरनमेंट पेस्टल का। चलिए, PESTEL is related to macro. Next question, attractiveness of the firm while conducting the industry analysis should be seen as. तो अट्रैक्टिवनेस ऑफ द फर्म को कैसे देखा जाए? रिलेटिव टर्म्स में, एब्सोल्यूट में, कंपैरेटिव में या all of the above? Attractiveness of the firm while conducting industrial analysis should be seen as relative, absolute, comparative, all of the above. दीजिए सही जवाब। इंडिया वांट्स टू नो, पूरा भारत जानना चाहता है, दीजिए जवाब, दीजिए पूरा सही जवाब। Attractiveness of the firm while conducting the industry analysis should be seen as relative term है, एब्सोल्यूट टर्म है, कंपैरेटिव है, ऑल ऑफ द अबव है। दीजिए। इस पे मैंने बहुत डिस्कशन किया था, है ना। कभी अट्रैक्टिव लगता है, कभी नहीं लगता है, तो ये एब्सोल्यूट टर्म नहीं है, रिलेटिव टर्म है। तो करेक्ट जवाब है इसका रिलेटिव टर्म, बिल्कुल सही जवाब। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल हमारे सामने है, which of the following constitute the demographic environment. Demographic इसमें से कौन सा बनाता है? Nature of economy that is capitalism, socialism या mixed, size, composition, distribution of population and sex ratio, foreign trade policy of the government, economic policy, fiscal, monetary and other policy of the government. बताओ कौन सा डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट को बनाता है? डेमोग्राफी में क्या होता है बताइए। मैंने आपको पढ़ाते हुए बताया था, demography means characteristics of डैश डैश डैश, उससे जवाब आ जाएगा। तो आपको ना सवाल पढ़ते ही दिमाग में जवाब आना चाहिए, ऑप्शन हमें बाद में देखने को मिले। अगर ऐसा हो रहा है कि जैसे ही आप सवाल पढ़ रहे हैं और आपके जवाब में दिमाग में जवाब आ रहा है और आप ऑप्शन बाद में देख रहे हैं, तो इसका मतलब सब्जेक्ट आपकी पकड़ में है, आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और मैं जहां तक समझ रहा हूं आपको इसी तरीके की फीलिंग आ रही होगी, क्योंकि हमने रोज क्लासेस में पढ़ते हुए चीज़ों को अच्छे से समझा है कॉन्सेप्चुअली, फिर उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज किया है, फिर लाइव रियल टाइम के एग्जाम्पल से समझने की कोशिश की, और आप घर पे 200 पेज की अपनी कॉपी में नोट्स भी बनाते चल रहे हैं, और उसके साथ साथ फिर ख़त्म होने पर हम समराइज करते हैं, एमसीक्यू करते हैं, केस बेस्ड सिनारियो करते हैं, डिस्क्रिप्टिव करते हैं। इस तरीके से पूरा चैप्टर हमारे दिमाग में बैठ जाता है। तो अगर आपको जवाब पढ़ते ही आ रहा है, इसका मतलब आप राइट ट्रैक पे हैं। तो सही जवाब है B, size, composition, distribution of population and sex ratio. बात आई सबको समझ में? चलिए आगे बढ़े। Next question, what are the <clears throat> what are the elements of macro environment? Macro environment except, इनमें से सारे एलिमेंट मैक्रो के हैं केवल एक को छोड़ के। क्या वो सोसाइटी है, गवर्नमेंट है, कॉम्पिटिटर है, टेक्नोलॉजी है? बताओ वो कौन है, बताओ वो कौन है, बोलो बोलो कौन है वो, बोलो बोलो कौन है वो। तो इनमें से कौन सा मैक्रो का कंपोनेंट नहीं है वो बताना है हमें। कॉम्पिटिटर मैक्रो का पार्ट नहीं है, ये माइक्रो का पार्ट होता है। बात आ गई सबको समझ में? चलिए seventh question, the emphasis on the product design is very high, the intensity of competition is low and the market growth is low in dash stage of the industry cycle. बताओ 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 किस में होता है ऐसा? The emphasis on the product design is high, the intensity of the competition is low, market growth भी लो है। कौन सी स्टेज में ऐसा होता है? क्या वो मैच्योरिटी में होता है, इंट्रोडक्शन में होता है, ग्रोथ में होता है, डिक्लाइन में होता है? बताइए बताइए बताइए।
आपको मालूम है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल कुछ इस तरीके से बनती है, और ये रही हमारी पहली स्टेज, ये रही हमारी दूसरी, ये रही तीसरी और ये रही चौथी। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। ये इंट्रोडक्शन है, ये ग्रोथ है, ये मैच्योरिटी है, ये डिक्लाइन है। कौन सी स्टेज पे ऐसा होता है बताओ? ये इंट्रोडक्शन स्टेज पे होता है, इस स्टेज पे होता है। So correct answer is B. ये इंट्रोडक्शन पे होता है जब हमारा प्रोडक्ट डिजाइन हाई होता है, कंपटीशन कम होता है, मार्केट ग्रोथ रेट भी लो होती है। तो बात आ गई सबको समझ में। तो ये थे हमारे सवाल जो हमने यहाँ पे स्टडी किए। होप करता हूँ सॉरी आपको सब सवाल समझ में आ गए होंगे। तो ये रहे आपके सामने सात सवाल हमारे। केएसएफ की सक्सेस फैक्टर को कहते हैं, कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप, कॉम्पिटिटिव इंटेलिजेंस के एप्लीकेशन को यूज करता है, पेस्टल एनालिसिस मैक्रो एनवायरनमेंट को बताता है, अट्रैक्टिवनेस ऑफ फर्म जो है रिलेटिव टर्म है, डेमोग्राफी का कौन पार्ट है, डेमोग्राफी किस पे बेस्ड है, size, composition of population, sex ratio. Macro environment का कौन पार्ट नहीं है, कॉम्पिटिटर। प्रोडक्ट की डिजाइन हाई होती है, इंटेंसिटी लो होती है, कंपटीशन की मार्केट ग्रोथ लो होती है इंट्रोडक्शन में। क्लियर हो गया। चलिए आइए पहला सवाल देखते हैं अपन एमसीक्यू का, एमसीक्यू सुपर सीरीज। पहला सवाल ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। The goal of SWOT analysis is to, यहां डैश मतलब यहां डैश आया है, यहां डैश आया है पहले, is to dash the organisation opportunities and strength while dash its threat and dash its weakness. तीन जगह डैश है, एक तो यहां डैश है, एक यहां डैश है, एक यहां डैश है, तीन जगह डैश है। The goal of SWOT analysis is to dash मतलब फिल इन द ब्लैंक्स है, to dash the organisation opportunity and strength while dash fill in the blanks है, its strength and dash fill in the blanks है, इट्स वीकनेस, तीन जगह डैश है। अब उसमें ऑप्शन देखो ए बी सी डी, चार ऑप्शन है। Avoid, neutralise, correct, exploit, neutralise, correct, avoid, capitalise, neutralising and exploit, avoiding, ignoring. बताइए what is the correct answer. Chat box खुला पड़ा है, आप हमें बताएं what is the correct answer.
चलिए दीजिए सही जवाब। What is the correct answer? थोड़ा सा, थोड़ा सा अपन अगर दिमाग का इस्तेमाल करें तो देखो पहले डैश में क्या आना चाहिए। The goal of SWOT analysis is to dash the organisation opportunity and strength. अब मुझे बताओ अपॉर्चुनिटी और स्ट्रेंथ को आप क्या करोगे, अवॉइड करोगे कि एक्सप्लॉइट करोगे? सर एक्सप्लॉइट करेंगे, तो एक्सप्लॉइट करेंगे तो एक तो बी हो गया, एक डी हो गया आपके सामने। फिर कहता है वाइल इट्स थ्रेट, अब थ्रेट को क्या करोगे आप, न्यूट्रलाइज करोगे कि अवॉइड करोगे? सर थ्रेट को न्यूट्रलाइज करते हैं तो फिर बी हो गया ये, है ना। और वीकनेस को क्या करोगे, करेक्ट करोगे इग्नोर करोगे? अरे वीकनेस को तो करेक्ट ही करेंगे sir, so correct answer is B. ठीक है, बी और डी चल रहे थे लेकिन इसमें से सही जवाब है हमारा बी। बात आई क्या सबको समझ में? बात आई क्या सबको समझ में? कैसे पता लगाया अपन ने? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ सबको? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ सबको? ठीक है, तो पहले वाले डैश में आएगा exploit, exploit the opportunity and strength. अच्छा, थ्रेट को क्या करेंगे, न्यूट्रलाइज करेंगे। वीकनेस को क्या करेंगे, करेक्ट करेंगे। So this is the correct answer. Clear है? चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Next question number 2, SWOT analysis is an evaluation of the organisation weakness and its opportunity and threat. ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, स्ट्रेंथ भी आएगा, strength and weakness and its opportunity and threat, इसका इवैल्यूएशन होता है। अब बताओ स्वॉट एनालिसिस में स्ट्रेंथ एंड वीकनेस ये इंटरनल फैक्टर है कि एक्सटर्नल है, और अपॉर्चुनिटी और थ्रेट एक्सटर्नल इंटरनल, पहले क्या है बाद में क्या है। तो ऑप्शन है एक्सटर्नल इंटरनल, इंटरनल एक्सटर्नल और एक्सटर्नल एक्सटर्नल और इंटरनल एक्सटर्नल। बताओ क्या इसका सही जवाब है? व्हाट इज द सही जवाब? Tell me, tell me, tell me, tell me. Strength and weakness internal factor है कि एक्सटर्नल है, वहाँ से जवाब आ जाएगा। और अपॉर्चुनिटी थ्रेट क्या है, इंटरनल एक्सटर्नल, उससे जवाब आ जाएगा। सो व्हाट इज द सही जवाब? सही जवाब इज डी, इंटरनल है strength and weakness, opportunity and threat external है।
क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़े। Next question number 3, external opportunities and threats are usually, ये जो अपॉर्चुनिटी और थ्रेट ओ और टी होती हैं, are usually the minor cause of organisation demise और सक्सेस। क्या ये बात सही है? Least important for CEO and other board of director, not as important as internal strength and weakness, largely uncontrollable activity and outside the organisation. यही सही जवाब है। अपॉर्चुनिटी और थ्रेट हमारे हाथ में नहीं होती है, कब क्या प्रॉब्लम आ जाए किसी को पता है क्या? बताओ। मालदीव के 3 नए नए बने मंत्रियों ने, है ना, अब वो यंग एज के ही थे, कुछ भी लिख दिया उन्होंने ट्विटर के ऊपर, और उसका परिणाम ये हुआ कि मालदीव की ऐसी तैसी होगी टूरिज्म की। प्रधानमंत्री मोदी लक्षद्वीप चले गए और वोकल फॉर लोकल कर दिया। मेक माई ट्रिप पे इतने सारे कैंसिल हो गए ऑर्डर के, पूछो मत, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा हिस्सा है मालदीव के टूरिज्म का। अगर हम अंडमान निकोबार को, लक्षद्वीप को और ऐसे एरिया को डेवलप करते हैं तो आने वाले टाइम में मालदीव जाएंगे नहीं लोग, यहीं डेवलप हो जाएंगे। तो आप सोचो ये जो थ्रेट आई है मालदीव के ऊपर, इसके ऊपर उसका कोई नियंत्रण है क्या? कौन कब क्या बोला और उसका परिणाम उसको कैसे भुगतना पड़ेगा किसी को नहीं पता है। तो इसलिए अपॉर्चुनिटी और थ्रेट क्या होती हैं? लार्जली अनकंट्रोलेबल एक्टिविटी होती है आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन, है ना, कि मालदीव के लोग क्या बोलेंगे और इंडिया के लोग कैसे रिएक्ट करेंगे नहीं पता आपको। इसी तरीके से चाइना के साथ हुआ था, जब हमें मालूम पड़ा कि चाइना ने गलवान में और दूसरी जगह हमारे सोल्जर्स के साथ में ब-, जो है वो गड़बड़ की है, तो हमने चाइनीज सामानों का बहिष्कार कर दिया। अब वो वहां पे जमीन हथियाने आए थे और उसका नुकसान उन्हें आर्थिक क्षेत्र में उठाना पड़ा। Largely uncontrollable. नेक्स्ट चौथा सवाल, the sustainability of the competitive advantage and the firm ability to earn profit from its competitive advantage depends upon, किस पे डिपेंड करते हैं? चार चीजें हैं, durability, reliability, transferability, approximately, appropriability, durability, transferability, imitability. Transferability, imitability, reliability, approximately, imitability, durability, approximately तो होता नहीं है, अप्रोप्रिएबिलिटी होता है, इसलिए B is the correct answer. Appropriability, durability, transferability, imitability. ठीक है, शॉर्ट में हमने इसको बताया था दाती, D A T I.
D is durability, A is appropriability, T is transferability और आई इज इमिटेबिलिटी। चार फैक्टर थे हमने बताए थे, याद आ रहे हैं सभी को? चार क्राइटेरिया, चार कैरेक्टरिस्टिक सस्टेनेबिलिटी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पांच, अगर आपने Batra Sir की क्लासेस को कॉन्सेप्ट के साथ समझा है तो आपको एमसीक्यू पढ़ते ही उसका जवाब ध्यान आएगा, ऑप्शन भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप, आपको आता होगा। Internal are the activity in the organisation that are performed specially well. Internal वो एक्टिविटी है जो हम अच्छे से करते हैं। क्या इंटरनल क्या है? अपॉर्चुनिटी, ये तो एक्सटर्नल है। कॉम्पिटेंस नहीं, स्ट्रेंथ इंटरनल है, management. So correct answer is C. Internal strength are, ये यहां पे डैश आएगा, डैश यहां पे। Strength are the internal activities in the organisation that are performed specially well. तो स्ट्रेंथ जो है ना हम अच्छे से उपयोग में करते हैं ताकि इन चीजों का हम भरपूर प्रयोग कर सकें, तो स्ट्रेंथ इंटरनल है। तो देखो पांच सवाल हमने कर लिए। क्या कर रहे हैं अपन? MCQ super series. पहला सवाल क्या था हमारा? The goal of SWOT analysis. तो क्या करें अपन? एक्सप्लॉइट करें अपॉर्चुनिटी और स्ट्रेंथ को, न्यूट्रलाइज करें थ्रेट को और करेक्ट करें वीकनेस को। पहले सवाल का जवाब है बी, एक्सप्लॉइट, न्यूट्रलाइज, करेक्ट। दूसरा है स्वॉट एनालिसिस किसका एवेल्युएशन है? Internal to external factor. S W strength and weakness internal, opportunity and threat external. तीसरा एक्सटर्नल अपॉर्चुनिटी और थ्रेट क्या करती है? लार्जली अनकंट्रोलेबल। मालदीव के एग्जांपल से बताया, चाइना के एग्जांपल से बताया। चौथा सस्टेनेबिलिटी और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, चार फैक्टर है। दाती, दाती मतलब ड्यूरेबिलिटी, अप्रोप्रिएबिलिटी, ट्रांसफरेबिलिटी, इमिटेबिलिटी, किसी भी ऑर्डर में लिख लो। और पांचवा इंटरनल कौन सी एक्टिविटी होती है? स्ट्रेंथ एंड वीकनेस। तो इसमें केवल स्ट्रेंथ वाला ऑप्शन आ रहा है, एक ही ऑप्शन है, strength is the correct answer. बात आ रही क्या सबको समझ में? इतना आसान हो गया आपके लिए। आइए कुछ और सवालों को करते हैं एमसीक्यू में। हम कर रहे हैं MCQ super series, question number six, strategic group mapping helps in. Strategic group mapping क्या करते हैं? सिमिलर चीजों को ग्रुप में डाल दिया करते हैं अपन। Identify the strongest rival company, identify the weakest, identifying the weakest and strongest, none of the above. Correct answer is weakest और स्ट्रॉन्गेस्ट सबको करते हैं अपन। जैसे अगर मैं टेलीकॉम की बात करूं, अगर मैं कहता हूं ये स्ट्रांग है तो स्ट्रांग में किसको डालूंगा? स्ट्रांग में मैंने डाला जियो को, स्ट्रांग में मैंने डाला एयरटेल को, स्ट्रांग में मैंने डाला वोडाफोन आइडिया को। ठीक है, अब वीक आ गए तो वीक में मैंने किन को डाला? बीएसएनएल को। किसको डाला? एमटीएनएल को। तो स्ट्रॉन्गेस्ट और वीकेस्ट दोनों को डालते हैं स्ट्रेटेजिक ग्रुप मैपिंग में। बात आ रही है सबको समझ में? करके दिखाया आपको प्रैक्टिकली। तो ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट नहीं है, strategic management is highly practical subject, ये अप्लाई होता है। और अभी जब अगला यूनिट पढ़ेंगे तो आपको दुनिया भर के एग्जाम्पल जो दुनिया में घटित हो रहे हैं बिजनेस में आपको देखने को मिलेंगे।
अगला सवाल क्वेश्चन 7, in Michael Porter generic strategy emphasizes producing standardized product at very low cost per unit for the consumer who are price sensitive. तो ये प्राइस सेंसिटिव किसमें होता है? प्राइस सेंसिटिव एक में ही होता है, कॉस्ट लीडर में, और कोई है ही नहीं, तो आप ढूंढो ही मत, सीधा आ जाओ कॉस्ट लीडरशिप पे, सी इज करेक्ट। तो प्राइस सेंसिटिव होना ही अपने आप में कॉस्ट लीडरशिप का गुण है। स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट, देखो पहला स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट ये भी इसमें आता है, लो यूनिट पर कॉस्ट ये इसमें आता है, प्राइस सेंसिटिव, तीन चीजें जो है ना वो हमारे कॉस्ट लीडरशिप को डिनोट करती है। तीन चीजें कॉस्ट लीडरशिप को डिनोट करती है। पहला, स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट बनाते हो, वेस्टेज नहीं है आपके यहाँ, लो पर यूनिट कॉस्ट है आपकी, सबसे कम है उस, अ, पर्टिकुलर एरिया में, और प्राइस सेंसिटिव मार्केट है आपका, तो आपके लिए कॉस्ट लीडरशिप ही स्ट्रेटेजी काम करेगी, कहने की जरूरत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, मतलब सवाल पढ़ते हैं ना जवाब दिमाग में आना चाहिए, तब हम कहते हैं सब्जेक्ट हमारी पकड़ में है और हम स्कोर करेंगे 40 प्लस आउट ऑफ 50। और मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं, Batra Sir के साथ जुड़े रहो। ये अभी जो एमसीक्यू करा रहा हूं ये तो कुछ है, अभी इसके अलावा बहुत सारे एमसीक्यू प्रैक्टिस में कराऊंगा जब आप एक बार सब कुछ पढ़ लोगे, क्योंकि एग्जाम में तो कोई यूनिट वाइज एमसीक्यू आते नहीं है, वहां तो सब स्क्रैम्बल्ड और जम्बल्ड आते हैं। मैं भी ऐसे ही आपसे जम्बल्ड और स्क्रैम्बल्ड पढ़ूंगा जब आप सारा कर लोगे तो, तो उसमें बहुत सारी प्रैक्टिस करा दूंगा, तो आपका सवाल पढ़ते ही आपको जवाब आता होगा, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं Batra Sir की इन क्लासेस में प्रैक्टिस उनको किया हुआ होगा। तो 15 में से 15 नंबर एमसीक्यू में आएंगे, तो अब बाकी कितने लाने रहे आपको, 25 प्लस लाने रहे, वो आप आराम से ले आएंगे जब आप डिस्क्रिप्टिव पोर्शन भी Batra Sir के साथ करेंगे, जैसे केस सिनारियो और डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो अपन कल करेंगे। Differentiation strategy can be achieved by following measures. Differentiation क्या क्या अपना सकते हैं अपन? Match the product with the taste and preferences of customer, बिल्कुल सही, जो लोग चाहते हैं उसको समझो और उसके हिसाब से प्रोडक्ट बनाओ। Elevate the performance of the product, दूसरी बात ये कही थी हमारे। तीसरा, rapid product innovation which is above is true, तीनों बातें सही है, तो 1 2 एंड 3 तीनों होना चाहिए, तीनों बातें सही है। डिफरेंशिएशन के लिए तीनों बातें सही है, तीन बातें होनी चाहिए। पहला, आप मैच करो, लोग क्या चाहते हैं वैसा बना दो। नंबर 2, परफॉर्मेंस को एलिवेट कर दो, बढ़ा लो। और तीसरा, रैपिड इनोवेशन कर लो। आप तीन चीजें ले आओ, आपका काम बल्ले बल्ले हो गया। 1 2 3 डिफरेंशिएशन स्ट्रेटेजी लागू। पढ़ा था अपन ने तीनों के बारे में, है ना, मॉड्यूल में पढ़ के आए थे, अभी अपन ने पढ़ाते हुए आपको बताया था। ये क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल, question number 9। What are the three different bases given by the Michael Porter generic strategies to gain competitive advantage? तीन तरीके कौन है? कॉस्ट लीडरशिप, डिफरेंशिएशन और फोकस। अब आप किसी भी ऑर्डर में लिख लो, तीन ही है तरीके। जेनरिक स्ट्रेटेजी भी इनको कहते हैं। कॉस्ट लीडरशिप, सबसे सस्ता बेचना, डिफरेंशिएशन, यूनिकनेस बना के बेचना, और फोकस, छोटे मार्केट सेगमेंट को ध्यान रखना। So what is the correct answer? Differentiation, integration, compensation, integration, focus, difference, compensation, this and cost leadership. D is correct answer. तो D is the correct answer, cost leadership, differentiation and focus. तो आपको ना ऑप्शन भी देखने की जरूरत नहीं है, आपके दिमाग में आंसर आना चाहिए। जब आप एमसीक्यू कर रहे हैं, सवाल पढ़ते ही अगर आंसर आपके दिमाग में आ रहा है, ऑप्शन आप बाद में देख रहे हैं, तो आप राइट ट्रैक पे हैं। अगर सवाल पढ़ रहे हैं और आपके दिमाग में ऑप्शन नहीं आ रहे हैं, आंसर नहीं आ रहा है, तो आपको थोड़ी और मेहनत की जरूरत है। सिंपल सा रूल है एमसीक्यू करने का, सिंपल रूल यही है। कॉन्सेप्ट इतने स्ट्रांग होने चाहिए कि सवाल पढ़ते ही हमारे दिमाग में उसका आंसर आना चाहिए, ऑप्शन हम बाद में देखेंगे। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 10। A firm successfully implementing a differentiation strategy would expect, क्या करेगी वो? प्रीमियम चार्ज करेगी, सिंपल सी बात है। Customer to be sensitive to price increase, to charge the premium price. B is the correct answer, simple बात, बाकी देखने की जरूरत नहीं है। आप डिफरेंशिएशन कर रहे हैं तो आप प्रीमियम चार्ज कर सकते हैं, आपको इतना हक है, सिंपल सी बात। अच्छा, इसके आंसर भी दे रखे हैं, हाँ बिल्कुल, हमने नीचे इसके आंसर भी दे रखे हैं। So this completes our chapter number 3, complete हुआ यहाँ पे concept part complete, concept part is complete, concept part complete हो गया हमारा। बिना समय गंवाए हुए आइए चलते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पे, क्योंकि हमने काफ़ी समय लेके इसे बार बार रिवाइज करते हुए आपके दिमाग में बैठा दिया है। स्ट्रैटेजिक चॉइसेस चैप्टर का नाम था, अब मैं आपके दिमाग में रिकॉल करवा रहा हूँ। स्ट्रेटेजिक चॉइसेस चैप्टर का नाम था, पहले हमने पढ़े थे, सबसे पहले स्ट्रेटेजिक चॉइसेस वाले इस चैप्टर में हमने सबसे पहले पढ़े थे ब्रॉड स्ट्रेटजीज के बारे में। स्ट्रेटेजिक चॉइसेस वाले चैप्टर में सबसे पहले पढ़ी थी हमने broad strategy given by William F Glueck and चार है, stability, growth and expansion, retrenchment, combination, Parle G, फिर ग्रोथ एंड एक्सपेंशन में पतंजलि है ना, उसके बाद रिलायंस, उसके बाद हमने और भी एग्जाम्पल लिए थे। उसके बाद रिट्रेंचमेंट में हमने एग्जाम्पल लिए थे जेट एयरवेज, जेट, सहारा और एयर इंडिया, और कॉम्बिनेशन में टाटा एंड सन्स। फिर थे स्ट्रेटेजी एग्जिट 3, टर्न अराउंड, डाइवेस्टमेंट और लिक्विडेशन। टर्न अराउंड में एग्जाम्पल हमने लिया था स्थितियों से लौटा लाना, जो एग्जाम्पल थे हमारे पास में रॉयल इनफील्ड बुलेट का और बाटा का। डाइवेस्टमेंट का मतलब होता है पार्शियल लिक्विडेशन, एक पोर्शन बेच देना, ऐसा ऑलमोस्ट हर कंपनी ने कभी ना कभी किया है। किसी का भी नाम ले ले आप, रिलायंस का, टाटा का, एचयूएल का, किसी का भी नाम ले सकते हैं आप, इसमें सभी ने कभी ना कभी किया है। और फिर है लिक्विडेशन, कंप्लीट सेल आउट करके बेच के बाहर निकल जाना। जेट है, सहारा है, किंगफिशर है, है ना, और भी कई है, एयर डेक्कन है, एयर इंडिया, ऐसे सब लोगों ने किया है। और लास्ट में हमने क्या पढ़ा था? स्ट्रेटेजिक चॉइसेस ऑप्शंस में पढ़ा था पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड जो चार हैं। पहले आइगर एनसॉफ पढ़ा हमने, उसके बाद हमने पढ़ा एडीएल, उसके बाद हमने पढ़ा बीसीजी और हमने लास्ट पढ़ा जनरल इलेक्ट्रिक मॉडल। इस तरीके से ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आज हम लेने जा रहे हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को, तो क्या आप तैयार हैं? तो ये रहा पहला सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। Which strategy is implemented after the failure of turn around? Turn around जब फेल कर जाती है तो कौन सी यूज करते हैं? तब हम यूज करते हैं डाइवेस्टमेंट। कहने की बात ही नहीं है, मेरे को ऑप्शन भी नहीं देखना है, मैं सीधा आंसर बता देता हूं। डाइवेस्टमेंट कहाँ है? डाइवेस्टमेंट इज सी। देखो डाइवर्सिफिकेशन नहीं है, डाइवेस्टमेंट इज द सही आंसर। तो टर्न अराउंड फेल हो जाता है तो क्या अपनाते हैं? डाइवेस्टमेंट अपनाते हैं। पढ़ के आए अपन। तो सवाल पढ़ते ही जवाब दिमाग में आ रहा है, इसका मतलब सब्जेक्ट पे आपकी पकड़ मजबूत है, 40 प्लस आप स्कोर कर रहे हैं। सवाल पढ़ते ही आपको सोचना पड़ रहा है तो आपको और मेहनत की जरूरत है। सवाल पढ़ के समझ में नहीं आ रहा है तो फिर बेटा आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, आप गलत क्लास में बैठे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, question number 2, retrenchment strategy in the organisation can be explained as, क्या कह सकते हैं? रिड्यूसिंग द ट्रेंचेज और गैप्स क्रिएटेड बिटवीन द इंडिविजुअल, गलत। Divesting a major portion of line, बिल्कुल यही है, सही जवाब यही है, बी इज द सही जवाब। डाइवेस्ट करते हैं एक मेजर पोर्शन को, हम क्या करते हैं? डाइवेस्ट करते हैं, लिक्विडेट करते हैं इसमें। तो सही जवाब है हमारा सेकंड का बी। सेकंड का सही जवाब क्या है हमारा? बी। रिट्रेंच विट्रेंच कुछ नहीं होता है, डाइवेस्ट करते हैं। चलिए सवाल नंबर 3, an organisation diversified into backward sequence, है ना, कैमलिन में इंक बनाने चला गया था। In the product chain and enter specific product process to be use in the existing product line, तो ये क्या कहलाएगा? बैकवर्ड गए तो ये कहलाएगा वर्टिकल इंटीग्रेशन। वर्टिकल इंटीग्रेशन क्या है? बी में पड़ा है, ये वर्टिकल है। बैकवर्ड जाना, फॉरवर्ड जाना क्या कहलाता है? वर्टिकल इंटीग्रेशन कहलाता है। अगर आप बैकवर्ड जा रहे हैं, फॉरवर्ड आ रहे हैं, स्टोर्स की तरफ, सेल्स मार्केटिंग की तरफ आ रहे हैं, तो आप वर्टिकली सेम प्रोसेस में रह रहे हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं? वर्टिकल इंटीग्रेशन कहते हैं। वर्टिकल इंटीग्रेशन, बैकवर्ड फॉरवर्ड जाना क्या कहलाता है? वर्टिकल इंटीग्रेशन कहलाता है। जवाब आपको पता है। चलिए चौथा सवाल, corporate strategy includes expansion and growth, diversification, take over and merger, बिल्कुल सही। Vertical horizontal integration, new investment and divestment, बिल्कुल सही। Determination of the business line, बिल्कुल सही। From the combination above select करो, सही क्या? तीनों सही है। डी इज द सही आंसर, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों सही है, तीनों ही सही है। हम कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी में सब करते हैं, growth, expansion, diversification, take over, merger, horizontal integration, और बिजनेस लाइन कौन सी चूज करनी है हमारे को, कौन सा बिजनेस बनाना है, ये सब चीज़ें इसमें डिसाइड होता है। तो तीनों सही हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड।
क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ओके। सवाल नंबर पांच, वर्टिकल इंटीग्रेशन में be beneficial when lower transaction cost and improved coordination are vital and achievable through vertical integration. बिल्कुल सही जवाब, पहला जवाब ही सही है। वर्टिकल इंटीग्रेशन बेनिफिट में कब आता है? जब आप ऐसा करके अपनी कॉस्ट में कमी ला सको और ऐसा करने से आपका कोऑर्डिनेशन इंप्रूव कर जाए, तो लोअर कॉस्ट हो जाए हमारी और इंप्रूव हो जाए कोऑर्डिनेशन हमारा, तो वो वर्टिकल इंटीग्रेशन में संभव है। पांचवें का ए ही सही है। छठा देखो कितना आसान हो गया आपके लिए एमसीक्यू, मतलब एमसीक्यू तो क्या हो गया, हलवा हो गया, हलवा। पंद्रह नंबर तो हमारे आए पक्के समझो, पंद्रह हम तो लाएंगे ही लाएंगे। तो देखो पास करना और स्कोर करना कितना आसान हो रहा है Batra Sir के साथ। तो Batra Sir हैं तो मुमकिन है, Batra Sir हैं तो मुमकिन है। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी कौन सी स्ट्रेटजी है? स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी कॉर्पोरेट लेवल की है, पूछने की जरूरत ही नहीं है। It is a corporate level strategy, ये भी कोई सवाल है? ठीक है, icai के बने हुए हम और भी प्रैक्टिस कराएंगे आपको, ये एंड नहीं है, अभी हम icai के कर रहे हैं, फिर मैं कुछ और प्रैक्टिस कराऊंगा आपको। जब आप इसको पूरा पढ़ लेंगे एक बार, टेस्ट में जाने से पहले पहले एमसीक्यू के टेस्ट लूंगा मैं आपसे यूट्यूब के ऊपर, वहां आप आना मेरे साथ में, हम यूट्यूब पर उसकी प्रैक्टिस करेंगे और फिर हम साथ में केस सिनारियो और डिस्क्रिप्टिव को भी और आपकी प्रैक्टिस के में कराएंगे। चलिए आगे बढ़ें। नेक्स्ट, कॉन्ग्लोमरेट मतलब डिसजॉइंट वाला। Diversification is another name given for, किसको कहते हैं? अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन। अनरिलेटेड का हो, डिसजॉइंट का हो, नो लिंकेजेस का हो, है ना, पुराने से कोई उसका लेना देना नहीं है वैसा कहो, एक ही बात है, तो अनरिलेटेड है ये। तीनों में भी तो हो सकता है छह में, तीनों में भी हो सकता है छह में, मतलब स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी इज तीनों में हो सकता है, मतलब स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी कॉर्पोरेट लेवल है बेटा, तीनों फिर कौन सा है? स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी कॉर्पोरेट लेवल है, पढ़ा है आपने, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी है, टॉप लेवल पे बना करती है, ये हम पढ़ के आए हैं। तीनों में कैसे हो जाएगा? तीनों में नहीं होती। स्टेबिलिटी कॉर्पोरेट है, बिजनेस लेवल स्ट्रेटजी होती है जो इंडिविजुअल बिजनेस के लिए बनती है, और फंक्शनल होती है जो मार्केटिंग सेल्स के लिए बनती है। ये हमने आपको पढ़ाया है, चैप्टर नंबर वन में भी पढ़ाया है हमने, चैप्टर नंबर तीन में भी पढ़ाया है।
चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 8, diversification primarily helps to. Diversification क्यों करते हैं आप? रिस्क को रिड्यूस करने के लिए। So it help to reduce the risk, risk reduce करता है ये। आपका इन्वेस्टमेंट कई सारे एरिया में हो जाता है तो कहीं नफा कहीं नुकसान एवरेज कर देता है, रिस्क रिड्यूस हो जाता है। Question number 9, if suppliers are unreliable और टू कॉस्टली, आपके रॉ मटेरियल वाले अनरिलायबल है, ज़्यादा महंगे हैं, which of these strategy may be appropriate? Backward कर लो, है ना। कैमलिन के इंक सप्लायर कभी रेट बढ़ा देते हैं कभी घटा देते हैं, तो कैमलिन को प्रॉफिट मार्जिन कमाने में दिक्कत हो रही है, तो इंक वाले को ही खरीद लो या इंक बनाना शुरू कर दो, बैकवर्ड इंटीग्रेशन करो। तो अगर सप्लायर्स अनरिलायबल है, कॉस्टली है, तो आप बैकवर्ड इंटीग्रेशन करके उनको रिप्लेस कर दो। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ओहो, बस इतने ही सवाल थे, सब हो गए। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं, सभी हो गए, बहुत आसान हो गए हमारे लिए तो। तो देखें एमसीक्यू, पहला, which strategy is implemented after the failure of turn around. Turn around fail होता है तो डाइवेस्टमेंट, और डाइवेस्टमेंट फेल होता है तो लिक्विडेशन में जाते हैं। तो तीन स्टेजेस है, टर्न अराउंड, रिट्रेंचमेंट की पहली स्टेज है टर्न अराउंड, जिसे इंटरनल रिट्रेंचमेंट कहते हैं, फिर डाइवेस्टमेंट और फिर liquidation. Second, retrenchment strategy in the organization can be explained as divesting a major product line और मार्केट, बी इज करेक्ट। तीसरा, ऑर्गेनाइजेशन डाइवर्सिफाइड इन तो बैकवर्ड सीक्वेंस, तो ये वर्टिकल में रहता है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड होना, आगे और पीछे जाना वर्टिकल में आता है। कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी तीनों को इंक्लूड करती है, expansion, growth, vertical horizontal integration और बिजनेस लाइन का चुनाव। वर्टिकल इंटीग्रेशन बेनिफिशियल तब होता है जब आपकी कॉस्ट लोअर हो जाती है और आपका कोऑर्डिनेशन इंप्रूव हो जाता है, अगर आप वर्टिकल इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो। सिक्स, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी कैसी है? कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी कहलाती है, पूछने की जरूरत नहीं है। Stability, growth and expansion, retrenchment, combination, Glueck and Jach के शब्दों में ये ग्रैंड डायरेक्शनल स्ट्रेटजी है, अभी अपन ने चैप्टर 4 में इनको पढ़ा है। सातवां, कॉन्ग्लोमेरेट मतलब disjoint, unrelated, no linkages between previous one. Diversification primarily risk को रिड्यूस करता है। सप्लायर अनरिलायबल है तो आप बैकवर्ड इंटीग्रेशन करके सप्लायर जो काम कर रहा है रॉ मटेरियल बनाना या उसको डेवलप करना, अक्वायर कर लें या खुद से बनाने लग जाएं, आपकी डिपेंडेंसी उस पर कम हो जाएगी। तो ये थे हमारे एमसीक्यू पार्ट। चलिए आइए शुरू करते हैं एमसीक्यू पार्ट को। आपने सारी पढ़ाई कर ली है तो आओ फटाफट जवाब देते जाओ।
मल्टीपल क्वेश्चन आंसर। पहला सवाल पढ़ते ही जवाब आना चाहिए आपको। Leadership style that may be appropriate in the turbulent environment, appropriate in turbulent environment. जब मार्केट में बहुत ऊंचा नीचा हो रहा है तब कौन सा होता है? एक ही तरीका है, transformational. Transformational is good for turbulent environment, keyword था हमारा ये, ठीक है। Number two, an organisation structure which constricted middle layer, middle level जिसका कंस्ट्रक्टेड होता है वो आवर ग्लास होता है। कंस्ट्रक्टेड मिडिल लेयर किस में होती है? वो आवर ग्लास में होती है, ठीक है, इसकी बात कर रहा है। नंबर तीन, देखो सवाल पढ़ते ही जवाब आ रहा है। You are the head of operation of company when you focus on total और एग्रीगेट मैनेजमेंट फंक्शन। तो हम बात कर रहे हैं टोटल और एग्रीगेट मैनेजमेंट फंक्शन की, कौन सा होगा वो? Management control in the sense of embarking the integrated activity, management control. सोचने की बात ही नहीं है, सोचने की बात ही नहीं है। Next, which of the following would be chosen by core strategist to implementation control? Core strategist to implementation control कौन सा होगा बताओ? Implement operational control, operational control को लागू करने के लिए budgetary control, budgetary control, implement the operational control. पांचवा, कंप्लायंस आइडेंटिफिकेशन इंटरनलाइजेशन किसने दिया था? एच सी कैलमैन ने। एच सी कैलमैन ने कहा, किसने कहा ये? एच सी कैलमैन ने कहा। Three methods, compliance, identification, internalization, changing behaviour pattern में आता है। चलिए छठा, which one is not a type of strategic control? Strategic control का टाइप नहीं है। ऑपरेशनल कंट्रोल, ऑपरेशनल कंट्रोल अपने आप में एक अलग कंट्रोल है। Premises, strategic surveillance, special alert और इंप्लीमेंटेशन, इसके चार हिस्से होते हैं, इसके चार हिस्से होते हैं। प्रमाइसेस कंट्रोल पहला, स्ट्रेटेजिक सर्वेलेंस दूसरा, स्पेशल अलर्ट तीसरा और चौथा इंप्लीमेंटेशन।
तो इसका पहला जवाब है सिक्स का ए, ठीक है। तो देखो फर्स्ट का बी, सेकंड का सी, थर्ड का बी, फोर्थ का डी, फिफ्थ का सी, सिक्स का ए। तो ये छह सवाल है। पहला लीडरशिप स्टाइल जो अप्रोप्रिएट होती है टर्बुलेंट एनवायरनमेंट में वो है ट्रांसफॉर्मेशनल। ऑर्गेनाइजेशन जिसमें कंस्ट्रक्टेड मिडिल लेवल लेयर होती है वो आवर ग्लास में होती है due to technology. You are head of the company, total aggregative control देखना वो मैनेजमेंट कंट्रोल है। Which of the following would be chosen by the core strategist to implement operation control. Operational control को लागू करने का तरीका कहाँ से आता है? बजटरी कंट्रोल से। ये एक एग्जांपल है, budgetary control is operational control, हमने पढ़ा था stock control, cost control, budgetary control. उसके बाद कंप्लायंसेस और ये सब एच सी कैलमन ने कहा था तीन method changing to behaviour pattern में होता है। और कौन सा स्ट्रेटेजिक कंट्रोल नहीं है? स्ट्रेटेजिक कंट्रोल में प्रमाइसिस कंट्रोल होता है, स्ट्रेटेजिक सर्वेलेंस होता है, स्पेशल अलर्ट कंट्रोल और इम्प्लीमेंटेशन होता है, ऑपरेशनल कंट्रोल नहीं होता है। तो इस तरीके से हमने छः के छः कर लिए, छः के छः कर लिए। बताओ जी, तो एमसीक्यू कितना आसान हो गया आपके लिए, है ना? सवाल पढ़ते जवाब आ रहा है।